हेलो एवरीवन, सो आज की इस वीडियो में कल्चर रिलेटेड Mcqs को देखने वाले हैं। आपके सिलेबस में जो कल्चर है, संस्कृति का जो टॉपिक है, उससे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें देखने वाले हैं और ये आपके सभी एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है class, like ASSISTANT PROFESSOR, GIC, PGT, ठीक है, जितने भी हैं एग्ज़ाम्स, नेट, सभी एग्ज़ाम्स को ध्यान में रखते हुए क्वेश्चंस आपको कल्चर के कराए जाएंगे। एंड ये पार्ट फर्स्ट है, इससे बाद भी जो वीडियोस आगे की आएंगी वो कल्चर बेस्ड होंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। चैनल का नाम है Goal2Success। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR exam की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है dimensions of modern Indian culture. अब इस बुक के लेखक बताने हैं कौन है, किसकी है ये book, dimension of modern Indian culture. Options हैं Pramila Kapoor, Neera Desai, DP Mukherjee, Yogendra Singh. First question का यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? डीपी मुखर्जी, ठीक है, डीपी मुखर्जी ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और इसके अलावा इनकी इस बुक के अलावा और अगर बुक्स की बात की जाए जो कि इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए, जैसे कि वो है डाइवर्सिटी, ठीक है, डाइवर्सिटीज़ है एक बुक, एक बुक दूसरी जो बुक है टैगोर अ स्टडी, ठीक है, टैगोर अ स्टडी। नेक्स्ट जो इनकी बुक है basic concepts in Sociology, basic concepts in Sociology. फिर एक बुक आती है प्रॉब्लम्स ऑफ इंडियन यूथ। देखिए बुक्स कई सारी होती हैं, सभी को याद करने की ज़रूरत नहीं है। जो इम्पॉर्टेंट बुक्स हैं, इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं जिनके ऊपर इन्होंने ज़्यादा महत्व दिया है, ठीक है, उन्हीं को उनसे उन वो जो जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं या फिर हम कह लें थ्योरीज हैं जिस बुक में दी गई हैं, उन्हीं बुक्स को याद करना चाहिए, ठीक है। तो डाइवर्सिटीज़ हो गई, फिर एक बुक है टैगोर अ स्टडी, फिर नेक्स्ट बुक है बेसिक कॉन्सेप्ट्स इन Sociology, फिर एक बुक आती है प्रॉब्लम्स ऑफ इंडियन यूथ, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट है किसने कहा है कि सभ्यता संस्कृति का अत्यधिक जटिल तथा विकसित रूप है? सभ्यता को संस्कृति का अत्यधिक जटिल तथा विकसित रूप किसने कहा है? ऑप्शंस दिए गए हैं Gillen and Gillen, Ogburn, Sumner and Kingsley Davis. सभ्यता संस्कृति का अत्यधिक जटिल तथा विकसित रूप है, ये किसका कहना है? Gillen and Gillen, Ogburn, Sumner, Kingsley Davis options हैं। बताइए यहाँ पर सेकंड का राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए कल्चर की अगर बात करते हैं, समाजशास्त्र में कल्चर शब्द की अगर हम बात करें तो शब्द का अर्थ क्या है कल्चर का? मनुष्य का जो सीखा हुआ व्यवहार है, ठीक है, मनुष्य का जो सीखा हुआ व्यवहार है, जिसे कौन, कैसा व्यवहार? सीखा हुआ, वो कहाँ सीख रहा है? समाज में रहकर ही सीख रहा है, तो सीखे हुए व्यवहार को ही कल्चर कहा जाता है। मनुष्य के व्यवहार में क्या क्या आ जाएगा? बातें करना, अभिवादन करना, सोचना, डरना, है ना, चलना, ये सभी आ जाएगा। लेकिन समाजशास्त्र में हम जब कल्चर की बात करते हैं, संस्कृति की बात करते हैं, तो इसके अंतर्गत व्यक्ति का सामाजिक व्यवहार आता है। सामाजिक व्यवहार मतलब बातें करना, अभिवादन करना, ये सभी ये आएंगे व्यवहार, सामाजिक व्यवहार आता है। मनोवैज्ञानिक व्यवहार या ये ये नहीं आएगा, ठीक है, कैसे चलता है, खाना, उसका पीना, ये सभी नहीं आएगा। जो सामाजिक व्यवहार है, बातें करना, अभिवादन करना, वो आता है समाजशास्त्र में कल्चर के अंतर्गत, ठीक है। और इस इस सामाजिक व्यवहार को व्यक्ति समाज का सदस्य होने के नाते समाज में रहकर ही सीखता है, ठीक है। जैसे कि टाइलर की डेफिनेशन में भी आपको देखने को मिला है कि संस्कृति में समस्त सीखा हुआ व्यवहार, ठीक है, विश्वास, कला, आचार, ज्ञान, विधि, प्रथा, अन्य क्षमताएं, आदतें जो किसी भी किसी समाज का सदस्य होने के नाते व्यक्ति अर्जित करता है, उसे प्राप्त करता है, ठीक है, उसको ही उन्होंने संस्कृति कहा था। और ये संस्कृति की जो डेफिनेशन है, परिभाषा है कल्चर की, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में अक्सर पूछी जाती है। तो यहाँ पर फिलहाल सभ्यता संस्कृति का अत्यधिक जटिल तथा विकसित रूप है, ये किसका कहना है? सेकंड का यहाँ पर right answer Gillen and Gillen हो जाएगा, ठीक है, Gillen and Gillen option A यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने संस्कृति ग्रहण, पारस्परिक संस्कृति ग्रहण तथा पर संस्कृति ग्रहण में भेद किया है? या यूं कह लिया जाए कि संस्कृति ग्रहण के तीन प्रकार, संस्कृति ग्रहण, पारस्परिक संस्कृति ग्रहण और जो पर संस्कृति ग्रहण है वो कितने किसने बताए हैं प्रकार। ऑप्शंस दिए गए हैं Wissler, Kroeber, Hershkovitz, Linton. Wissler, Kroeber, Hershkovitz, Linton options दिए गए हैं। यहाँ पर थर्ड का राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
हर्शकोविट्स हो जाएगा, ठीक है, हर्शकोविट्स हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानव और संस्कृति के लेखक हैं, पुस्तक का नाम क्या है? मानव और संस्कृति। ऑप्शंस है S C Dubey, S Radhakrishnan, P V Kane, Ramdhari Singh Dinkar. S C Dubey, S Radhakrishnan, P V Kane, Ramdhari Singh Dinkar. Option से मानव और संस्कृति बुक का नाम है। किसकी हो जाएगी ये book? S C Dubey, Shyama Charan Dubey. Option A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और इनकी कुछ और भी बुक्स हैं इंपॉर्टेंट, जैसे कि इंडियन विलेज, एक बुक का नाम क्या है? इंडियन विलेज है। फिर उसके अलावा इंडियन सोसाइटी है, द कमार, कमार जनजाति पर इनका फील्ड वर्क भी रहा है, ठीक है। तो क्या बताइए आप, बताई गई आपको इंडियन विलेज, फिर इंडियन सोसाइटी, फिर द कमार नाम से है, इंडियाज चेंजिंग विलेजेस करके भी एक बुक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं दुबे की, इन्हें भी याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जिस स्थान पर संस्कृति के विभिन्न अंग पाए जाते हैं उसे कहते हैं संस्कृति गुण, संस्कृति प्रतिमान, संस्कृति क्षेत्र या फिर संस्कृति संकुल। बताइए, जिस स्थान पर संस्कृति के विभिन्न अंग पाए जाते हैं उसे क्या कहा जाता है? संस्कृति गुण कहा जाएगा, संस्कृति प्रतिमान, संस्कृति क्षेत्र या फिर संस्कृति संकुल। बताइए क्या होगा यहाँ पर राइट, क्या होगा फिफ्थ क्वेश्चन का? यहाँ पर क्या हो जाएगा फिफ्थ का राइट? सांस्कृतिक क्षेत्र, सांस्कृतिक क्षेत्र। और ये कॉन्सेप्ट किसने दिया है? क्लार्क विस्लर ने दिया है। सांस्कृतिक क्षेत्र की अवधारणा किसकी है? क्लार्क विस्लर की है। और इसे यूँ समझा जा सकता है कि कोई निश्चित भौगोलिक क्षेत्र जिसके अंतर्गत कोई संस्कृति है जो जन्म लेती है, ठीक है, और उस संस्कृति पर पर्यावरण का प्रभाव भी देखने को मिलता है। और उस आधार पर ये कहा जा सकता है कि ये पाया भी जाता है कि एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जो संस्कृति है उसमें भिन्नता देखने को मिलती है। एक क्षेत्र से दूसरे दूसरे क्षेत्र में सांस्कृतिक विभिन्नता पाई जाती है। तो क्लार्क विस्लर का ये कॉन्सेप्ट है सांस्कृतिक क्षेत्र का, ये याद रखिएगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है social change and cultural dynamics. बताइए ये किसकी बुक है? Social change and cultural dynamics. Option है Sorokin, Veblen, Max Weber, Linton. Social change and cultural dynamics, Sorokin, Veblen, Max Weber, Linton options दिए गए हैं। राइट क्या होगा यहाँ पर बताइए, ये गलत नहीं होना चाहिए। राइट क्या होगा? सोरोकिन होगा, ठीक है, सोरोकिन है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और इसके अलावा इस बुक के अलावा इनकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, उसे भी देख लेते हैं। जैसे कि क्राइम एंड पनिशमेंट, एक बुक का नाम क्या है? Crime and punishment. फिर एक बुक आती है इनकी system of sociology, system of sociology. फिर एक बुक है द Sociology ऑफ रेवोल्यूशन, क्या हो जाएगी? The sociology of revolution. फिर नेक्स्ट बुक है society culture and personality, society culture and personality. तो ये याद रखिएगा किसकी बुक्स बताई गई हैं, सोरोकिन की बताई गई हैं। सभी बुक्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। एंड Sociology की जो इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर्स है, इस पर पहले ही क्लास ली जा चुकी है, प्लेलिस्ट में फोल्डर बना दिया गया है, वहाँ से आप उन सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। जितने भी चैनल से नए लोग जुड़ रहे हैं या जिन्होंने वीडियोस नहीं देखे हैं उन्हें ज़रूर देख लीजिएगा। आपके सभी एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बुक्स कंप्लीट कराई गई थी, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि संस्कृति सामाजिक व्यवहार का प्रतीकात्मक अर्थपूर्ण पक्ष है? संस्कृति सामाजिक व्यवहार का प्रतीकात्मक अर्थपूर्ण पक्ष है, यह किसका कहना है? ऑप्शन है आर उथ R Utnow, Bourdieu, Linton, Wissler. R Utnow, Bourdieu, Linton, Wissler options दिए गए हैं। तो यहाँ पर आर उथनो हो जाएगा, ठीक है, आर उथनो हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और संस्कृति की अगर हम कुछ विशेषताओं की बात कर ले तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, मानव या कह लें मानवीय सीखा हुआ व्यवहार है संस्कृति, मानव निर्मित है या समाज निर्मित भी कह सकते हैं हम, पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होती रहती है, मानवीय आवश्यकताओं का की मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन है। किसने कहा था मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन संस्कृति है? मेलिनोवस्की ने कहा था ना, व्यक्तिवादी प्रकारवादी है ये। तो यहाँ पर आर उथनो राइट हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, आधुनिक जगत में वस्तुनिष्ठ संस्कृति और संस्कृति के बीच बढ़ते अंतराल को जॉर्ज सिमेल ने नाम दिया है, इनमें से क्या कहा है उन्होंने?
वस्तुनिष्ठ संस्कृति और संस्कृति के बीच में जो गैप है बढ़ रहा है अभी मॉडर्न पीरियड में, आधुनिक समय में, तो जॉर्ज सिमेल उसे क्या कहकर पुकारते हैं, क्या कहते हैं? संस्कृति का प्रसार, प्रभु प्रकाश, संस्कृति की त्रासदी या फिर उत्तर आधुनिकता। क्या हो जाएगा यहाँ पर एट्थ का राइट आंसर? संस्कृति का प्रसार, प्रभु प्रकाश, संस्कृति की त्रासदी, उत्तर आधुनिकता ऑप्शंस हैं। एट्थ का यहाँ पर क्या हो जाएगा बताइए? मॉडर्निटी एंड पोस्ट मॉडर्निटी में इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा रहा था तो उसमें ये बताया गया था, उसका भी प्लेलिस्ट में फोल्डर बना दिया गया, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो यहाँ पर संस्कृति की त्रासदी होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कल्चरल थीम। अब कल्चर थीम किसकी कॉन्सेप्ट है, किसका, किसकी अवधारणा है? ऑप्शंस दिए गए हैं Maurice Opler, Ruth Benedict, Ralph Linton और रॉबर्ट रेडफील्ड। कल्चरल थीम ये जो अवधारणा है वो किसकी है? Maurice Opler, Ruth Benedict, Ralph Linton, Robert Redfield options हैं। बताइए क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर? राइट क्या होगा यहाँ पर? मोरिस ओपलर, ठीक है, मोरिस ओपलर की ये अवधारणा है, ठीक है। कल्चरल थीम को हिंदी में सांस्कृतिक प्रेरणाएं कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सांस्कृतिक प्रेरणाएं कहा जाता है, और जो कि मानव के व्यवहार को नियंत्रित करती हैं, मानवीय व्यवहार को प्रेरणा देती है, जिसे आगे जाकर समाज मान्यता भी देता है, उस व्यवहार को मान्यता देता है, तो उसे हम क्या कहेंगे? सांस्कृतिक प्रेरणाएं कहेंगे, कल्चरल थीम कहेंगे। ये कॉन्सेप्ट हो जाएगा मोरिस ओपलर का। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी एक संस्कृति की विशेषता है? इनमें से कौन सी एक संस्कृति की विशेषता है ये पूछा जा रहा है। संस्कृति दैवीय उपहार है, संस्कृति मानव निर्मित है, संस्कृति आनुवांशिक विरासत है, संस्कृति पर्यावरण का हेरफेर है। बताइए संस्कृति की कौन सी एक विशेषता है ये पूछा जा रहा है। राइट क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन बी हो जाएगा, मानव निर्मित है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, निम्न में से अब यहाँ पर भी कल्चर की बताइए। देखिए संस्कृति दैवीय ये रिपीट है, ठीक है। नेक्स्ट है, संस्कृति समाज के सदस्यों की जीवन शैली है और यह कहना किसका है? किसने संस्कृति को समाज के सदस्यों की जीवन शैली बताया है? ऑप्शंस दिए गए हैं Fischer, Robert Redfield, Linton, Hobel. Fischer, Redfield, Linton, Hobel options हैं। संस्कृति समाज के सदस्यों की जीवन शैली है, ये किसका कहना है? राइट क्या हो जाएगा यहाँ पर? रॉबर्ट रेडफील्ड, ठीक है, रॉबर्ट रेडफील्ड हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानव निर्मित उपकरण मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु है, संस्कृति कहलाती है और यह तर्क किसका है? जो मानव निर्मित उपकरण है, मानव निर्मित वे सभी उपकरण जो मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु होते हैं वो संस्कृति कहलाते हैं और इस तरीके से संस्कृति को किसने परिभाषित किया है? ऑप्शंस दिए गए हैं C C North, Spencer, MacIver, Robert Lobby. C C North, Spencer, MacIver, Robert Lobby options है। बताइए यहाँ पर थर्टीन्थ का क्या हो जाएगा राइट आंसर? राइट क्या हो जाएगा यहाँ पर? राइट हो जाएगा सी सी नॉर्थ, ठीक है, C C North option A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सांस्कृतिक लय की अवधारणा किसने दी है? सांस्कृतिक लय की अवधारणा किसने दी है? क्वेश्चन है, ऑप्शंस हैं Kroeber, Maurice Opler, Tyler, McKay Merritt. Kroeber, Maurice Opler, Tyler, McKay Merritt options हैं। सांस्कृतिक लय की अवधारणा पूछी जा रही है, किसने दी थी बताइए। इससे पहले कल्चर टॉपिक को कंप्लीट कराया गया था काफ़ी समय पहले। आ, फोल्डर का नाम था स्टेटस रोल एंड कल्चर, ठीक है, सब साथ में कराए जा रहे थे। स्टेटस यानी कि जो परिस्थिति से संबंधित जो अवधारणाएं हैं, भूमिका से संबंधित जो अवधारणाएं हैं और ठीक उसी तरीके से संस्कृति से संबंधित जो अवधारणाएं हैं, इन सभी के Mcqs जो कॉन्सेप्ट थे उनको वहाँ पर बताया गया था अच्छे से, और फिर उसके बाद जो Mcqs थे उनको कंप्लीट कराया गया था। यहाँ पर अभी कुछ और भी ऐड हुए हैं क्वेश्चंस, तो जितने भी चैनल से नए लोग जुड़े हैं या पहले से हैं लेकिन उन्होंने वीडियोस नहीं देखे हैं, तो आपको करना ये है, पहले तो आपको स्टेटस रोल एंड कल्चर वाला जो फोल्डर है प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा, वहाँ जाइएगा, वहाँ पर जितने भी वीडियोस हैं फोल्डर ओपन करिएगा, जितने भी वीडियोस हैं उन सभी वीडियोस को आपको देखना है। और फिर इसके बाद ये जो आपका इधर ये जो कल्चर वाले अभी इधर क्लासेस ली जाएंगी उन्हें देखना है। और इससे पहले भी, कल्चर से पहले भी कुछ ही समय पहले स्टेटस एंड रोल, ठीक है, स्टेटस एंड रोल इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया गया है, ठीक है। तो इन सभी को ज़रूर देखिएगा, आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पर सांस्कृतिक लय की अवधारणा पूछी गई है और ये अवधारणा मोरिस ओपलर ने दी है। मोरिस ओपलर ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आगे आने वाली क्लासेस में बताया जाएगा सांस्कृतिक लय होती क्या है, ठीक है। तो ये सारी अवधारणाएं आप लोगों को बताई जाएंगी। यहाँ पर ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक संस्कृति एक व्यक्तित्व की अवधारणा विकसित की है। ऑप्शंस है Wissler, Opler, Tyler, Ruth Benedict. एक संस्कृति एक व्यक्तित्व, ये कॉन्सेप्ट किसका है? Wissler, Opler, Tyler, Ruth Benedict. क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट, क्या होगा यहाँ पर? Wissler, Opler, Tyler, Ruth Benedict है। एक संस्कृति एक व्यक्तित्व, one culture one personality, concept किसका है? राइट क्या होगा? रूथ बेनेडिक्ट, ठीक है, रूथ बेनेडिक्ट होगा। और रूथ बेनेडिक्ट ने ये भी कहा था कि व्यक्तित्व पर संस्कृति का प्रभाव पड़ता है, व्यक्ति के व्यक्तित्व पर संस्कृति का प्रभाव पड़ता है। और दो तरह के व्यक्तित्व की भी इन्होंने बात की थी, अपोलिनियन और डायनोशियन, अपोलिनियन और डायनोशियन व्यक्तित्व। और इस तरीके से भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है नेट के पेपर में भी, जैसे कि पूछने देखने को मिला है, जितने भी लोगों ने पी वाई क्यू सॉल्व किए होंगे, देखे होंगे, तो उसमें इस तरीके से पूछा गया है। तो यहाँ पर Ruth Benedict option D right हो जाएगा। नेक्स्ट है, सभी संस्कृतियों में पाए जाने वाले सांस्कृतिक तत्व कहलाते हैं सांस्कृतिक समानांतर, सांस्कृतिक समाकृतियाँ, सांस्कृतिक क्षेत्र, सांस्कृतिक सार्वभौम। सभी संस्कृतियों में पाए जाने वाले सांस्कृतिक तत्व क्या कहलाते हैं? सांस्कृतिक समानांतर, सांस्कृतिक समाकृतियाँ, सांस्कृतिक क्षेत्र या फिर सांस्कृतिक सार्वभौम। बताइए यहाँ पर कौन सा सही होना चाहिए?
सभी संस्कृतियों में जो सांस्कृतिक तत्व पाए जाते हैं उन्हें क्या कहा जाएगा? सांस्कृतिक समानांतर कहा जाएगा, सांस्कृतिक समाकृतियाँ कहा जाएगा, सांस्कृतिक क्षेत्र कहा जाएगा या फिर सांस्कृतिक सार्वभौम कहा जाएगा। क्या होगा यहाँ पर? राइट क्या होगा? सांस्कृतिक सार्वभौम। ठीक है, सांस्कृतिक सार्वभौम होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी मुख्य संस्कृति के अंतर्गत लघु संस्कृति का विकसित हो जाना कहलाता है। ऑप्शंस दिए गए हैं प्रतिसंस्कृति, उपसंस्कृति, सांस्कृतिक तत्व या फिर इनमें से कोई नहीं। मुख्य संस्कृति के अंदर जब कोई लघु संस्कृति डेवलप्ड हो जाती है तो उसको क्या कहा जाता है? प्रतिसंस्कृति कहा जाता है, उपसंस्कृति कहा जाता है, सांस्कृतिक तत्व कहा जाता है या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही बताइए। और इस तरीके से कुछ क्वेश्चन कराए भी गए हैं इससे पहले वाली जो क्लासेस हुई थी। प्रतिसंस्कृति, उपसंस्कृति क्या होता है, ये सब बताया गया है। आगे आने वाली क्लासेस में भी हालांकि बताया जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पर? मुख्य संस्कृति के अंतर्गत जब कोई लघु संस्कृति विकसित हो जाती है तो वो क्या कहलाती है? उपसंस्कृति कहलाती है। क्या कहलाती है? उपसंस्कृति कहलाती है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। आगे देखते हैं, संस्कृति की लघुत्तम इकाई है। ऑप्शंस दिए गए हैं प्रतिसंस्कृति, सांस्कृतिक क्षेत्र, सांस्कृतिक तत्व या फिर सांस्कृतिक परम तत्व। संस्कृति की जो लघु इकाई होती है उसको क्या कहा जाता है? प्रतिसंस्कृति, सांस्कृतिक क्षेत्र, सांस्कृतिक तत्व या फिर सांस्कृतिक परम तत्व। राइट क्या होगा यहाँ पर? राइट क्या होगा? एंड ये पीजीटी के एग्जाम में पूछा भी गया है, सांस्कृतिक तत्व। संस्कृति की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो सांस्कृतिक तत्व कहलाती है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, क्लोवर्ट तथा ओलिन ने तीन प्रकार की उपसंस्कृतियों की चर्चा की है। निम्न में से किसकी चर्चा उन्होंने नहीं की है? चलिए देखते हैं ऑप्शंस। अपराधी उपसंस्कृति, संघर्षात्मक उपसंस्कृति, प्रत्यावर्तन उपसंस्कृति या फिर विद्रोही उपसंस्कृति। किसकी बात क्लोवर्ट एंड ओलिन ने नहीं की है? तीन तरह की उपसंस्कृतियों की बात की है इन्होंने। एक है वो बताना है जिसकी बात उन्होंने नहीं कही है। राइट क्या होगा यहाँ पर?
राइट हो जाएगा विद्रोही उपसंस्कृति, ठीक है, विद्रोही उपसंस्कृति हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सोरोकिन के अनुसार संस्कृति तीन प्रकार की होती है। ऑप्शंस दिए गए हैं विचारात्मक, आदर्शात्मक, व्यवहारिक, इंद्रियपरक। अब इसमें से बताना है कि सोरोकिन ने जो संस्कृति की तीन बात की थी, जिन संस्कृति की बात की थी वो कौन सी है, बताइए। क्या होगा यहाँ पर राइट? राइट क्या होगा? इनमें से कोई नहीं, ठीक है। ऑप्शन डी विचारात्मक की बात की थी, आदर्शात्मक और इंद्रिय परक की बात की थी, ठीक है। इन्होंने विचारात्मक, आदर्शात्मक और इंद्रिय परक संस्कृति की बात की थी। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जब सांस्कृतिक मूल्य, प्रतिमान आदि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित हो जाते हैं तो उसे बोर्दियो के अनुसार क्या कहा जाता है? ऑप्शंस दिए गए हैं संस्कृतिकरण, समाजीकरण, सांस्कृतिक पुनरुत्पादन, सांस्कृतिक हस्तांतरण। जब सांस्कृतिक मूल्य, प्रतिमान आदि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होते हैं तो उसे बोर्दियो ने क्या कहा है? संस्कृतिकरण, समाजीकरण, सांस्कृतिक पुनरुत्पादन या फिर सांस्कृतिक हस्तांतरण। क्या होना चाहिए यहाँ पर सही? क्या होना चाहिए यहाँ पर सही? राइट क्या होगा? राइट क्या होगा? सांस्कृतिक पुनरुत्पादन होगा, ठीक है, सांस्कृतिक पुनरुत्पादन होगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, रूथ बेनेडिक्ट ने अपनी पुस्तक पैटर्न ऑफ कल्चर में माना कि एक संस्कृति में एक ही प्रकार के व्यक्तित्व होते हैं, एक संस्कृति में अनेक प्रकार के व्यक्तित्व होते हैं, व्यक्तित्व का संबंध संस्कृति से आंशिक है, व्यक्तित्व से संस्कृति बनती है। रूथ बेनेडिक्ट की बुक का नाम क्या है? पैटर्न ऑफ कल्चर। उसमें उन्होंने किस विचार की बात की है इनमें से? क्या होगा यहाँ पर?
एक संस्कृति में एक ही प्रकार के व्यक्तित्व होते हैं, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी भी सांस्कृतिक बहुल्यवादी समाज में नृजाति केंद्रवाद खतरनाक हो सकता है क्योंकि, चलिए देखते हैं ऑप्शंस। ऑप्शंस ए है, ऑप्शन जो ए है इसमें, उसमें कहा गया है कि इसमें अपने देश को सही व दूसरे देश को गलत समझने की भावना आ सकती है। बी कह रहा है इससे अन्य समूह के विचारों के प्रति असहिष्णुता आ सकती है। सी कह रहा है इससे व्यक्ति में यह भावना आ सकती है कि वह सही है और दूसरे गलत हैं। डी कह रहा है इससे व्यक्ति अन्य व्यक्तियों से घृणा करने लगते हैं। सांस्कृतिक बहुल्यवादी समाज में नृजाति केंद्रवाद खतरनाक हो सकता है क्योंकि, बताइए, नृजाति केंद्रवाद की अवधारणा किसकी थी? समनर की थी, कई बार बताया गया है, बताने की जरूरत नहीं है। क्या होगा यहाँ पर सही? इससे अन्य समूह के विचारों के प्रति असहिष्णुता आ सकती है, असहिष्णुता की भावना आ सकती है, विकसित हो सकती है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जहाँ एक और भारतीय मुसलमानों ने हिंदुओं से जाति व्यवस्था सीखी, वहीं हिंदुओं ने भी मुसलमानों से पर्दा प्रथा सीखी। अब यह किसके उदाहरण के अंतर्गत आएगा? संस्कृतिकरण, विसरण, परसंस्कृतिकरण या फिर परसंस्कृति केंद्रवाद। संस्कृतिकरण, विसरण, परसंस्कृतिकरण, परसंस्कृति केंद्रवाद ऑप्शंस दिए गए हैं। एक तरफ भारतीय मुसलमानों ने हिंदुओं से जाति व्यवस्था सीखी, तो वहीं पर हिंदुओं ने भी मुसलमानों से पर्दा प्रथा सीखी है। ये किसके अंतर्गत आएगी? ये उदाहरण किसके अंतर्गत आएगा? संस्कृतिकरण, विसरण, परसंस्कृतिकरण या फिर परसंस्कृति केंद्रवाद। तो ये परसंस्कृतिकरण कहलाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सत्य कथन को चुनना है। चलिए देखते हैं। ए है, उपसंस्कृति तथा प्रतिसंस्कृति दोनों मुख्य संस्कृति द्वारा स्वीकृत होती है। बी है, उपसंस्कृति तथा प्रतिसंस्कृति दोनों ही मुख्य संस्कृति द्वारा अस्वीकृत होती है। सी है, उपसंस्कृति स्वीकृत होती है परंतु प्रतिसंस्कृति अस्वीकृत होती है। डी है, उपसंस्कृति अस्वीकृत होती है परंतु प्रतिसंस्कृति स्वीकृत होती है। सही चुनना है, बताइए।
देखिए, उपसंस्कृति और प्रतिसंस्कृति दोनों ही मुख्य संस्कृति द्वारा स्वीकृत होती है, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। फिर उपसंस्कृति तथा प्रतिसंस्कृति दोनों ही मुख्य संस्कृति द्वारा अस्वीकृत होती है, यह भी गलत है। उपसंस्कृति अस्वीकृत है पर, परंतु प्रतिसंस्कृति स्वीकृत होती है, ये भी गलत है। सही होगा उपसंस्कृति स्वीकृत होती है और जो प्रतिसंस्कृति होती है वह अस्वीकृत होती है। उपसंस्कृति और प्रतिसंस्कृति के बारे में पहले भी बताया गया है, आगे आने वाली क्लासेस में भी बताया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसका कहना है कि संस्कृति मानव की सामाजिक विरासत है? संस्कृति को मानव की सामाजिक विरासत किसने माना है? ऑप्शंस दिए गए हैं Broom and Selznick, Spencer, Ralph Linton, Ralph Turner. Broom and Selznick, Spencer, Ralph Linton और रॉल्फ टर्नर ऑप्शंस दिए गए हैं। संस्कृति मानव की सामाजिक विरासत है, ये किसका कहना है? राइट क्या होगा यहाँ पर? राइट होगा यहाँ पर ब्रूम एंड सेल्जनिक, ठीक है, ब्रूम एंड सेल्जनिक हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संस्कृति जीवन व्यतीत करने की संपूर्ण विधि है, यह कहना है। ऑप्शंस दिए गए हैं Tylor, Ralph Linton, Kroeber, Malinowski. Tylor, Ralph Linton, Kroeber, Malinowski options दिए गए हैं। संस्कृति जीवन व्यतीत करने की संपूर्ण विधि है, यह किसका कहना है? 27 का यहाँ पर राइट क्या होगा? मेलिनोवस्की, ठीक है, मेलिनोवस्की। और मेलिनोवस्की ने संस्कृति को मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन भी बताया था। मानवीय आवश्यकताएं तीन तरह की होती हैं, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक। इस तरीके से भी क्वेश्चंस पूछा जाता है। किसने मानवीय आवश्यकता का सिद्धांत दिया है, या तीन तरह की आवश्यकताओं की बात किसने की है, या इन मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन क्या है, मेलिनोवस्की ने किसे बताया है, इस तरीके से पूछा जाता है, ठीक है। तो संस्कृति मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन है और इसका निर्माण यानी संस्कृति का निर्माण भी व्यक्ति ने ही अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया था, ऐसा कहना मेलिनोवस्की का था, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसका कहना है कि संस्कृति सभ्यता का वाहक है? संस्कृति को सभ्यता का वाहक किसने कहा है? ऑप्शंस हैं Gillen and Gillen, Green, MacIver, Ginsberg. Gillen and Gillen, Green, MacIver, Ginsberg options दिए गए हैं। संस्कृति सभ्यता का वाहक है, यह किसने कहा है?
एंड यहाँ पर राइट हो जाएगा मैकेवर, ठीक है, मैकेवर हो जाएगा ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है गरीबी की संस्कृति। गरीबी की संस्कृति ये जो अवधारणा है वो किसने दी थी? Marvin Harris, Oscar Lewis, Robert Somerwott, Kluckhohn options हैं। इसमें टाइम नहीं लगेगा, ज़्यादातर लोगों को पता होगा ये कॉन्सेप्ट किसका है क्योंकि ये ज़्यादातर एग्जाम्स में पूछा गया है। गरीबी की संस्कृति की जो अवधारणा है वो किसने दी है? Marvin Harris, Oscar Lewis, Robert Somerwott, Kluckhohn options हैं। एंड राइट आंसर हो जाएगा Oscar Lewis. Oscar Lewis option B यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है एंड लास्ट क्वेश्चन, सांस्कृतिक विलंबना की अवधारणा है। ऑप्शंस दिए गए हैं Ogburn, MacIver, Auguste Comte, Veblen. Ogburn, MacIver, Auguste Comte, Veblen options हैं। सांस्कृतिक विलंबना का कॉन्सेप्ट पूछा जा रहा है किसका है? एंड राइट आंसर ऑगबर्न हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही है। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.